Aaj maine ghar par hi banayi bahut hi tasty chatpati sweet corn chaat. उसके लिए मेरे पास थे ये फ्रोज़न sweet corn, जिसको मैंने अपने अंदाजे से तीन कटोरी लिया, अच्छे से दो तीन बार धोया और फिर स्टीमर में डाल के कुकर में दो से तीन सीटी के लिए रख दिया। तीन सीटी के बाद जब कुकर खोला तो ये बॉईल हो चुके थे, लेकिन अब निकालू कैसे, गर्म है। जैसे तैसे करके निकाला, कढ़ाई में थोड़ा घी डाला और ये कॉर्न्स इसमें डाल दिए। सारे मिर्च मसाले, मैगी मसाला, मिक्स्ड हर्ब डाल के दो से तीन मिनट तक पकाया और लास्ट में डाला हरा धनिया। बस इतनी सी तो मेहनत करनी थी। सर्व करते टाइम डाला आधा नींबू। सबसे पहले मम्मी को देने गई, मैंने कहा चेक करके बताओ मम्मी। मम्मी बोली ले पहले तू कर, बहुत गर्म थे। तो मम्मी ने कहा ना तू मेरे मुंह जला दे गरम गरम खुआ के, लेकिन मम्मी को बाद में पसंद आए। फिर मैंने अपने आप को सर्व किए, चटपटे से बहुत दिल खुश बने थे, वो भी इतने कम टाइम में।